हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग और आप देख रहे हैं GK Nice YouTube चैनल। तो इस वीडियो में अभी आपको मिलने वाली है शिक्षक भर्ती और प्रतियोगिता परीक्षाओं से जुड़ी खबरें, जो बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो प्लीज़ वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें और प्लीज़ शेयर ज़रूर कर दें। तो एसएससी की ओर से पहली खबर है, पुरानी भर्ती परीक्षाओं से नब्बे हज़ार युवाओं को मिलेगी नौकरी। आने वाले दिनों में आयोग की ओर से लंबित परीक्षाओं के रिजल्ट जारी करने की तैयारी है। और सी एच एस एल दो हज़ार अठारह स्किल टेस्ट छब्बीस नवंबर को है। कर्मचारी चयन आयोग लंबित परीक्षाओं के परिणाम जारी कर बड़ी संख्या में बेरोजगारों को रोजगार देने की तैयारी में है। आयोग की ओर से आने वाले दिनों में चार बड़ी भर्ती परीक्षाओं के परिणाम जारी करने के बाद करीब नब्बे हज़ार युवाओं को नौकरी मिल सकती है। केंद्रीय सुरक्षा बलों के लिए कांस्टेबल जीडी परीक्षा 2018 के अलावा CGL, CHSL, JE and junior Hindi translator परीक्षा परिणाम को अंतिम रूप दिया जा रहा है। सबसे पहले कर्मचारी चयन आयोग की ओर से केंद्रीय सुरक्षा बल कांस्टेबल यानी जीडी भर्ती का परिणाम जल्द आने के आसार है। आयोग से जुड़े अधिकारियों के मुताबिक मेडिकल परीक्षण के बाद रिजल्ट जारी कर दिया जाएगा। कांस्टेबल परीक्षा 2018 के अंतिम चरण में मेडिकल परीक्षण चल रहा है और पूरा होते ही अंतिम परीक्षा परिणाम जारी कर दिया जाएगा। इस भर्ती से ही लगभग सत्तर हज़ार बेरोजगारों को नौकरी मिलेगी। और सी एच एस एल दो हज़ार अठारह स्किल टेस्ट छब्बीस नवंबर को है। और अगली खबर है सी एच एस एल दो हज़ार उन्नीस को लेकर टीयर फर्स्ट परीक्षा बारह से इक्कीस अक्टूबर तक होगी। कर्मचारी चयन आयोग अपनी ठप पड़ी भर्ती परीक्षाओं की शुरुआत बारह अक्टूबर से करने जा रहा है। कोरोना संक्रमण शुरू होने पर आयोग ने कंबाइंड हायर सेकेंडरी लेवल यानी सी एच एस एल दो हज़ार उन्नीस परीक्षा सत्रह से उन्नीस मार्च के बीच कराने के बाद स्थगित कर दी थी। अब सी एच एस एल की बची ऑनलाइन परीक्षा बारह से इक्कीस अक्टूबर के बीच होने जा रही है। मार्च में तीन दिन हुई सी एच एस एल परीक्षा में पंजीकृत ग्यारह लाख छः हज़ार इकतालीस परीक्षाओं परीक्षार्थियों में से दो लाख तिरासी हज़ार दो सौ अड़तीस ही परीक्षा में शामिल हुए थे। सी एच एल दो हज़ार उन्नीस परीक्षा का दोबारा कार्यक्रम घोषित किया जाते समय आयोग ने कोविड नाइन्टीन संक्रमण को ध्यान में रखकर परीक्षाओं को अपनी सुविधा के अनुसार परीक्षा केंद्र चुने जाने का विकल्प दिया था। और जैसे कि आप सभी जानते हैं, lt grade शिक्षक भर्ती नियुक्ति प्रक्रिया चल रही है, तो इसका रास्ता साफ हो चुका है। lt grade शिक्षक भर्ती परीक्षा 2018 की भर्ती पूरी करने की दिशा में उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग तेजी से काम में जुटा है। आयोग ने बारह विषयों के उन चयनितों का मामला निस्तारित कर दिया है जिनका रोल नंबर निदेशालय में गलत बता रहा था। वहीं कला महिला वर्ग के एक सौ चौदह चयनितों की फाइलें भी निदेशालय भेजी जा चुकी है। पुलिस वर्ग की पच्चीस चयनितों की फाइलें काउंसलिंग के लिए शीघ्र निदेशालय भेजी जाएगी। साथ ही सामाजिक विज्ञान का रिजल्ट 10 अक्टूबर के बाद कभी भी जारी किया जा सकता है। lt grade शिक्षक भर्ती 2018 के तहत पंद्रह विषयों में दस हज़ार सात सौ अड़सठ पदों पर भर्ती निकली थी। इसमें से तेरह विषयों में से चौहत्तर सौ इक्यासी पदों के सापेक्ष बयालीस सौ तैंतालीस अभ्यर्थी सफल हुए हैं। एलटी मोर्चे के संयोजक विक्की खान का कहना है, चयनितों के नियम अनुसार फाइलें न तैयार करना अधिकारियों की गलती है और चयनितों का कोई दोष नहीं है। तो lt grade सामाजिक विज्ञान रिजल्ट आपका 10 अक्टूबर के बाद कभी भी जारी हो सकता है। और असिस्टेंट प्रोफेसर पद के पंद्रह चयनितों को मिलेगी नियुक्ति। प्रदेश के शासकीय महाविद्यालयों में विज्ञापन संख्या सैंतालीस के तहत चार विषयों में असिस्टेंट प्रोफेसर के पद पर चयनित पंद्रह अभ्यर्थियों को नियुक्ति का रास्ता साफ हो चुका है। सह शिक्षा का महाविद्यालय उपलब्ध न होने के कारण महीनों से इनकी नियुक्ति फंसी हुई है। शासन से दिशा निर्देश मिलने के बाद अब उच्च शिक्षा निदेशालय ने इन अभ्यर्थियों से कॉलेज आवंटन के लिए आवेदन मांगे हैं। और जवाहर नवोदय विद्यालय में प्रवेश के लिए ऑनलाइन आवेदन 30 नवंबर तक किया जा सकता है। प्रवेश परीक्षा 10 अप्रैल 2021 को होना सुनिश्चित है। खास स्थिति जवाहर नवोदय विद्यालय की तरफ से जारी विज्ञप्ति में सभी खंड शिक्षा अधिकारियों से आग्रह किया गया है कि वे अपने क्षेत्र के प्रत्येक विद्यालय में कम से कम पाँच बच्चों को ऑनलाइन आवेदन अवश्य कराएँ। और लखनऊ विश्वविद्यालय में कल से पीजी की प्रवेश परीक्षाएँ। लखनऊ विश्वविद्यालय प्रशासन ने 10 अक्टूबर से 17 अक्टूबर तक चलने वाली पीडी की प्रवेश पीजी की प्रवेश परीक्षाओं को लेकर तैयारी पूरी कर ली है। विश्वविद्यालय के प्रवक्ता डॉक्टर दुर्गेश श्रीवास्तव ने बताया कि पीजी, बीपीएड, एमपीएड और एमएड में प्रवेश के लिए परीक्षाएँ मुख्य परिसर, अटल ब्लॉक, कला संकाय, पीजी ब्लॉक व न्यू कॉमर्स विभाग में सुबह दस से शाम चार बजे तक होगी। और पीसीएस प्री के एक सेंटर का पता संशोधित। उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग ने 11 अक्टूबर को प्रसारित पीसीएस 2020 और एसीएफ आरएफओ 2020 के लिए निर्धारित एक परीक्षा केंद्र के पते में आंशिक संशोधन किया है। यह केंद्र में कानपुर नगर में है। पहले केंद्र का नाम राजकीय इंटर कॉलेज भोती चुनीगंज छियानवे बाई एट लाल इमली चौराहा कानपुर नगर लिखा था, जिसका संशोधन पता अब राजकीय इंटर कॉलेज चुन्नीगंज छियानवे बटे आठ लाल इमली चौराहा कानपुर नगर हो गया है। तो फ्रेंड्स, ये थी आज की कुछ महत्वपूर्ण जानकारी। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक और शेयर ज़रूर कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। Thanks for watching.